C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक नौ, सफ़ा नंबर तिरपन, गांधी जी की पेंसिल।
एक दिन काका कालेलकर गांधी जी से मिलने उनके घर पहुँचे। उस वक्त गांधी जी अपनी मेज पर इधर-उधर कुछ तलाश कर रहे थे। काका कालेलकर ने पूछा,
बापू, आप क्या तलाश कर रहे हैं? मुझे बताइए, मैं भी आपकी कुछ मदद करूँ?
गांधी जी ने कहा,
एक पेंसिल गुम हो गई है, उसी को तलाश कर रहा हूँ। कुछ देर पहले तो थी, पता नहीं कहाँ रखकर भूल गया।
इस सफ़े के आखिर में एक तस्वीर दी गई है जिसमें गांधी जी बैठे हुए अपने कॉपी किताबों में कुछ तलाश कर रहे हैं।
सफ़ा नंबर चौवन।
काका कालेलकर ने फौरन अपनी जेब से एक पेंसिल निकाली और गांधी जी को देते हुए कहा।
ये लीजिए पेंसिल।
गांधी जी ने कहा,
नहीं काका, मुझे वही पेंसिल चाहिए।
काका कालेलकर ने कहा,
अभी तो आप इस पेंसिल से काम कर लीजिए, उसे बाद में तलाश कर लेंगे।
गांधी जी ने कहा,
नहीं नहीं काका, जब तक वो पेंसिल नहीं मिलेगी मुझे चैन नहीं मिलेगा।
काका कालेलकर ने पूछा।
उस पेंसिल में ऐसी क्या खास बात है जो उसके लिए आप इतने परेशान हो रहे हैं? अगर वो नहीं मिली तो क्या बिगड़ जाएगा?
इस सफ़े के बाईं जानिब एक तस्वीर दी गई है जिसमें काका कालेलकर अपनी पेंसिल निकालकर गांधी जी को दे रहे हैं। गांधी जी ने जवाब दिया,
काका, आप नहीं जानते, वो पेंसिल मेरे लिए बहुत कीमती है। उसके साथ एक छोटे से लड़के के जज़्बात जुड़े हुए हैं। मैं उसे तलाश करके ही दम लूँगा। सफ़ा नंबर पचपन।
काका कालेलकर ने तजस्सुस से पूछा।
वो लड़का कौन है, मुझे भी बताइए।
गांधी जी ने कहा,
मद्रास वाले नरेश का चार पांच साल का बच्चा। उसने बहुत प्यार से मुझे वो पेंसिल दी थी और मुझसे अहद लिया था कि मैं उसे गायब नहीं करूँगा। तब से आज तक मैंने उसे संभाल कर रखा था।
गांधी जी की परेशानी को समझकर काका कालेलकर भी पेंसिल को तलाश करने लगे। बाद में वो पेंसिल एक फ़ाइल के बीच में दबी हुई मिली। पेंसिल पाकर गांधी जी ऐसे खुश हुए जैसे उन्हें कोई अनमोल खजाना मिल गया हो। इस सफ़े पर एक तस्वीर दी गई है, जिसमें काका कालेलकर और गांधी जी खड़े हैं। गांधी जी अपने हाथ में पेंसिल को देख रहे हैं।
सफ़ा नंबर छप्पन। मश्क। पढ़िए और समझिए।
कीमती,
महँगी।
दम लेना,
ठहरना। बाज रहना।
तजस्सुस,
जानने की ख्वाहिश।
अहद,
वादा, कसम।
अनमोल,
जिसका मोल ना हो, कीमती।
खजाना।
माल, दौलत।
इस मश्क के सामने एक तस्वीर दी गई है जिसमें गांधी जी और एक छोटा बच्चा है।
सोचिए और बताइए। एक, गांधी जी की परेशानी की क्या वजह थी?
दो, गांधी जी ने काका कालेलकर की पेंसिल क्यों नहीं ली?
तीन, काका कालेलकर ने तजस्सुस से क्या पूछा?
चार, लड़के ने गांधी जी से क्या अहद लिया था?
पाँच, गांधी जी के लिए पेंसिल अनमोल क्यों थी? सफ़ा नंबर सत्तावन। खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए। प्यार, दम, मदद, कीमती, तलाश।
एक, मैं भी आपकी कुछ खाली जगह करूँ।
दो, वो पेंसिल मेरे लिए बहुत खाली जगह है।
तीन, मैं उसे तलाश करके ही खाली जगह लूँगा।
चार, उसने बहुत खाली जगह से मुझे वो पेंसिल दी थी।
पाँच, काका कालेलकर भी पेंसिल को खाली जगह करने लगे।
दी हुई चीज़ों के नाम लिखिए।
यहाँ कुछ चीज़ों की तस्वीर दी गई है, जिसमें चश्मा, मेज, छड़ी और एक पेंसिल है। असातिज़ा के लिए हिदायत। असातिज़ा गांधी जी के बारे में बच्चों को बताएँ। महात्मा गांधी पर मबनी कुछ ऑडियो वीडियो प्रोग्राम भी दिखाकर बातचीत करें।
सफ़ा नंबर अट्ठावन। अन और मोल से मिलकर लफ्ज अनमोल बना है। इसी तरह आप भी दिए हुए लफ्जों से पहले अन लगाकर नए लफ्ज लिखिए।
एक, खाली जगह, जमा, खाली जगह, पढ़, बराबर, खाली जगह।
दो, खाली जगह जमा खाली जगह जान बराबर खाली जगह।
तीन, खाली जगह, जमा, खाली जगह, देखा, बराबर, खाली जगह।
चार, खाली जगह जमा खाली जगह होनी बराबर खाली जगह।
पाँच, खाली जगह, जमा, खाली जगह, कही, बराबर, खाली जगह। हिस्सा अल्फ और हिस्सा बे के सही जोड़ मिलाइए। हिस्सा अल्फ,
छोटे, महँगी, गायब, आज, जवाब, खास।
हिस्सा बे, सवाल, आम, बड़े, सस्ती, हाजिर, कल। मिसाल के तौर पर इसमें छोटे को बड़े से मिलाया गया है। सफा नंबर उनसठ। गांधी जी की तस्वीर बनाइए और रंग भरिए। यहाँ दिए गए खाने में गांधी जी की तस्वीर दी गई है। इस तस्वीर को पुर कीजिए और उसमें रंग भरिए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.